ये देखे मैंने बहुत ही प्यारे शोज बनाए है इसके लिए हमें ये ओन चाहिए ये सीजर और ये 2.5 mm का क्रोश्य ओक है और ये साथ में मारकर है चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम नौट लगाएंगे चेन डालेंगे ऐसे द्रेल देंगे क्रोशी कॉपनी तरफ रखेंगे यहां से ऐसे ने टालेंगे चेन बनाएंगे मैंने 29 चेन डाली है 30 चेन डालने के बाद एक दो तीन चेन डालेंगे और एक दो तीन चार स्किप करके इसके अंदर तिर्थ वाले में पांचे वाले में हम डबल क्रोशी अबनाएंगे यह नेक्स्ट वाली चेन में डबल क्रोश्य अबनाएंगे यह नेक्स्ट में डबल क्रोश्य ऐसे हम यह पूरी चेन में डबल क्रोश्य अबनाते जाएंगे इसको हम तीन की चेन को काउंट करेंगे तो 39 डबल क्रोश्य अब यह लास्ट वाले में हम इसमें 7 डबल क्रोश्य अबनाएंगे एक ओल रड़ी हमने बना लिया है इसके अंदर 7 बनाएंगे 2 3 4 5 6 बोड़िये 7 डबल क्रोश्य अबनाएंगे एक दो तीन चार 5 6 7 7 डबल क्रोश्य अब यह डबल क्रोश्य के ओपर डबल क्रोश्य अबनाएंगे ऐसे ही बनाते हुए इसे यहां तक एंड तक यहां फर्स तक कम्प्लीट कर लेंगे यह लास्ट वाले में हम यहां पर जैसे यह सैमन साथ डबल क्रोश्य अबनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह हमने चैमनाएंगे और यह साथ वां अल्रेडी बना हुआ है अब यहां इसकी 1, 2, 3 थर्ड वाली चैनने स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे यहां एक, दो, 3 चैन डालेंगे यहां पर डबल क्रोश्य अबनाएंगे यह नेक्स वाले में, यह नेक्स वाले में डबल क्रोश्य यह जाड़ा बड़ा बड़ा नहीं बनाएंगे हम ठीक ठीक ही रखेंगे, ऐसे ही बनाते हो गई ही रोख, यहां तक, जहां पर हमने साथ डबल क्रोश्य बनाएं, यहां तक कम्प्लीट करेंगे, है कि अब यह सब्टमने सांग डबल कर स्यफल्ट माया हैं सब महीं हम दो दो बार डबल क्रोश्या बनाएंगे इतने दो बार डबल क्र cion जिल इस ये नेक्सट वाली चैन में आ हृं शूपरों हम व्रचों कम ओर ही थी अनल कुण 14 डबल क्रोशिया बनाएंगे 7 के उपर 14 डबल क्रोशिया सम्में 2 डबल क्रोशिया बनाएंगे यह हमने 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 डबल क्रोशिया बना लिए अब यहां पर सम्में 1 एक डबल क्रोशिया बनाएंगे समीक एक डबल क्रोशिय बनाते हुए इससे यहां तक complete कर लेंगे इस साइड़ भी 14 डबल क्रोशिय बना लेंगे यह साथ के ओपर दो दो डबल क्रोशिय बनाएंगे तो यह 14 डबल क्रोशिय बन जाएंगे कि दो चार चीन आगा को चार फिरथा क्षे और मोड़ा है वर दृष सो करें भी करेंगए। एक में दो दो बनाए हैं अब इस देख यहां पर एक डबल क्रोशिया सेक्ड वाला है इसमें दो डबल क्रोशिया बनाएंगे एक रे की दो इसमें हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे फस्त वाले में एक डबल क्रोशिया यह नेक्स्त वाले में दो डबल क्रोशिया बनाएं है ऐसे ही हम एक में एक और एक में दो डबल क्रोशिय बनाएंगे अब यहां हम सब ने एक डबल क्रोशिय बनाते हुए और यहां फोटी में एक में एक में दो एक में एक में दो डबल क्रोशिय बनाते हुए यहां तक कंप्लीट करेंगे यहां पर भी यहां एक डबल क्रोशिय यहां नेक्स्ट वाले में दो डबल क्रोशिय एक हमने अल्डेडी यहां बनाया हुआ है नेक्स्ट वाली चेन में यहां स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे ये थ्रेड को यहां से ऐसे ले लेंगे अग ये थ्रेड को यहां से ऐसे बैक में दे जाएंगे एक, दो, तीन चेन डालेंगे यहां से थ्रेड को निकार लेंगे डैक डबल क्रोशिया बनाएंगे ये दिखे यहां से ऐसे डैक से थ्रेड को निकार लेंगे ये तीन होगे दो का एक फिर दो का एक डैक डबल क्रोशिया बनाएंगे यह ऐसे बनता जाएगा ऐसे ही बनाते हुए यह पूरी रोग को यहां तक कम्प्लीट कर लेंगे इसे यहां पर फर्स्ट वाले चेन में स्लिप स्टीच से जॉइंट कर देंगे एक दो चेन डालेंगे ऐसे बन लेंगे और बैक से ऐसे थ्रेड निकाल लेंगे और दबल क्रोश्या बनाएंगे एक फ्रंट पोस्ट बल क्रोश्या बनाएंगे फिर ऐसे एक बैक से थ्रेड निकाल लेंगे फिर ये back post double crochet और एक front post double crochet फिर back post double crochet एक front post एक बैग पोस्ट और एक फ्रन्ट पोस्ट मिलाते जाएंगे, ऐसे ही बनाते हुए, ये चारो तरफ से हम इसे यहां तरफ कम्प्लिट कर लेंगे, फ्रन्ट पोस्ट बनाएंगे, फिर दो चेन, फिर ऐसे बनाएंगे, बैग पोस्ट के उपर बैग पोस्ट बनाएंगे, और फ्रन्ट के उपर, फ्रन्ट पोस्ट के उपर फ्रन्ट पोस्ट बनाएंगे, फिर फ्रन्ट पोस्ट बनाएंगे, प्रेंट पॉस्ट की डालेंगे टोटल 4 रोग बनाके फिर मैं आपको दिखाती हूं यह मैंने 4 रोग कंपलीट करके फिफ्त रोग भी यहां तक बुन लिया है किसे ऐसे इकुल कर लेंगे यहां पर जो ही फ्रेंट पॉस्टबल कुरुश्या है यहां मार्कर लगा देंगे यहां पर हम दीख्रीस करेंगे यहां से से कम करते जाएंगे यहां से घटाते जाएंगे इसके यह जो सेंटर वाला है इसके दुनों साइड का एक एक लेंगे अब हम दैक वाला निलेंगे फ्रंट में से फ्रंट पोस्ट हाफ तब फ्रंट पोस्ट करेंगे फिर ये बल लेंगे और ये जो सेंटर वाला है इसको भी half front post फिर इसके next वाला अब ये चारों को हम इकठाई ऐसे यहां से thread निकाल देंगे फिर यहां back post double crochet बनाएंगे प्रन्ट पोस्ट डबल क्रोशिया, बैक, पोस्ट और प्रन्ट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाते हुए से यहां तक complete कर लेंगे, यह round complete होगा है अब यहां पर swift stitch से joint करेंगे, यह हम decrease करने की second row बना रहे हैं, एक बैक पोस्ट, इक फ्रांट पोस्ट, फिर बैक पोस्ट, डबल क्रोशिया, फिर फ्रांट पोस्ट, डबल क्रोशिया, यह से यह यहां तक पुनेंगे, यह थ्री का एक किया है, इसको भी साथे, इसके साथ इसे जॉइन करेंगे, यह फ्रांट पोस्ट, डबल क्रोशिया बनाएंगे, यह बैक वाला नहीं बनेंगे, फ्रांट पोस्ट, इसे बनेंगे, यह यह जो तीन है, तीन के अंदर से ऐसे, बनेंगे, फिर यह बैक नहीं बनेंगे, फ्रांट वाला, यह चारों में से त्रव निकाल देंगे, यहां से जुत्तिक शेप बलती जाएगी, अब एक बैक वो एक प्रंट पोस्ट बनाते हुए, इसे हम यहां तक कम्प्लीट कर लेंगे, ऐसे ही यहां तक कम्प्लीट करके, फिर यहां तक आके फिर ऐसे ही दिखाती हुआगे क्या कर यह second row complete कर लिया है और third row यहां तक बुन लिया है बैक वाला नहीं बुनेंगे यह front post को half बुनेंगे फिर यह तीनों thread जो है बैक वाला नहीं बुनेंगे यह front वाले को इसमें से इसे बुनेंगे और यह 4 का एक कर देंगे अब ऐसे ही back post double crochet बनाएंगे यह front post double crochet बनाएंगे क्रीज करते हुए हम two row और कर लेंगे फिर मैं आपसे बिखाते हैं यह हमने ninth row complete कर लिया है यह last वाली row में यह back वाला नहीं बनाएंगे उसकी front post को जैसे हम अपना बाद करेंगे यह यह चारों में से इसे निकाल देंगे पिर एक यह back post double crochet बुरी front post बनाएंगे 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 कम्प्लेट कर लेंगे यह हमने ninth row complete कर ली यह back post double crochet बनाएंगे यह चैन डालेंगे और इसमें सिंगल क्रोश्या करेंगे दो का एक करेंगे तो यह सिंगल क्रोश्या बन जाएगा सिंगल क्रोश्या बनाटवे से यह तक बुनेंगे 13 छोड़के यहां तक सिंगल क्रोश्या बनाटवे complete करेंगे यहां से यह रोग स्टार्ट हुई थी तो यह एक दू तीन चार पांच छी साथ आठ नों तस ग्यारा बारा तेरा तेरा छोड़के यहां तक बुल लिया है अब हम यहां से यहां तक एक एक स्किप करेंगे इससे श्किप करेंगे इसके अंदर सिंगल क्रोश्या यह इसने सिंगल क्रोश्या बनाएंगे इसे स्किप करेंगे एक स्किप करके इसनगल क्रोश्या बनाएंगे इसे स्किप करेंगे, यहां सिंगल क्रोशिया, यहां से जॉइंट कर देंगे, बहुत सुन्दर शूज की शेप आई है, इसे स्लिप स्टीच करके इसे कर्ट कर देंगे, मारकर हटा देंगे, अब हम इसमें ऐसे बोर्डर बनाएंगे, सबसे पहले हम यहां से थाड़ लेंगे, सिंगल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट में हम यहां से सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर यह जो है, इसको यहां से करेंगे, यह थ्रेड को जो है, इसको अंदर लेते जाएंगे, यह किया नेक्स्ट वाला सिंगल क्रोशिया, और यह एक दो थर्ड फ्रंट पोस्ट मनाया है, इसके बीच में से यहां से थर्ड लेंगे, वैसे दो का एक कर देंगे, इसके बनाते हुए, हम इसे चारो तरफ से कंपलीट कर देंगे, यह देखिए, चारो तरफ से हमने इसे कंपलीट कर दिया, अब इसे स्लिप स्टीज से जोइंट कर देंगे, यह देखिए, यह प्यारी सी सोक्स रड़ी हो गई, बहुत ही सुन्दर बने हैं, यह देखिए, यह दोन्नों सोक्स रड़ी हो गई हैं, यह देखिए, बहुत ही सुन्दर बने हैं, चलिए देखिए उर बनाए, ठेंक्स पर वोचिंग, बाई-बाई, हैँ नाइस टेंग, कर दो कर दो